देखो, अब इंडिया में भी Omicron Varient ने दस्तक दे दी है, ठीक है ना। पहले तो दो केसेस थे बेंगलुरु में, कर्नाटक के बेंगलुरु में, अब एक और पाया गया है गुजरात में, ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है। तो हमारे लिए ये जान लेना बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसके सिम्टम क्या होंगे। देखो, Delta Varient जब आया था तो वो जब लोगों को हो रहा था तो उसमें सीवियर फीवर देखने को मिला था, ठीक है। तो बुखार बहुत ज़्यादा हो रही थी, सर्दी खांसी बहुत ज़्यादा था, ठीक है। ऐसा लगता था जैसे ठंड लग गई है, मतलब इतनी सर्दी ज़ुकाम हो जाती थी, ठीक है ना। तो इस वेरिएंट में क्या अलग है, देखो Omicron का जितना भी अभी तक केस सामने आया है उसमें डॉक्टर्स और एक्सपर्ट्स ने यही बताया है कि इसमें बुखार ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है, सीवियर फीवर नहीं होगा, ना ही सर्दी खांसी ज़ुकाम होगा। और Delta Varient से सबसे अलग ये इसलिए है क्योंकि इसमें टेस्ट और स्मेल नहीं जाएगा, ठीक है। Delta Varient जब आया था तो उसमें पेशेंट्स का ये कंप्लेंट था कि टेस्ट चला जाता था और स्मेल चली जाती थी, मतलब किसी को भी अगर ये वायरस होता था तो वो मतलब होने के बाद सूंघने की शक्ति ख़त्म हो जाती थी, टेस्ट कुछ भी खाते थे तो टेस्ट नहीं आता था, ठीक है। लेकिन Omicron में ऐसा नहीं देखा गया है। Omicron अगर जिस पेशेंट को हुआ है तो यही सामने आया है कि फीवर बहुत ज़्यादा नहीं है, माइल्ड फीवर होगा, लेकिन खासियत ये है इसकी कि इसमें बहुत ज़्यादा वीकनेस हो जाएगी, टायर्डनेस हो जाएगी, मतलब इतनी ज़्यादा वीकनेस हो जाएगी कि इंसान चल भी नहीं पाएगा, समझ रहे हो, इस टाइप के सामने आया है केसेस, है ना। और इसमें बोला गया है कि म्यूटेशन बहुत ज़्यादा होने के कारण, म्यूटेशन मतलब स्पाइक प्रोटीन में जो म्यूटेशन हो रहा है, वायरस का जो आपने फ़ोटो देखा होगा उसके ऊपर जो कांटेदार फ़ोटो डिज़ाइन बनाया जाता है वो स्पाइक प्रोटीन होता है, जो कि हमारी बॉडी के सेल में घुसकर हमला करता है और इन्फेक्शन को हमारे सेल में फैलाता है और सेल के थ्रू पूरी बॉडी में ये इन्फेक्शन जो है फैल जाता है, ठीक है। तो स्पाइक प्रोटीन में इतने ज़्यादा म्यूटेशन देखे गए हैं, तीस से भी ज़्यादा म्यूटेशन देखे गए हैं। म्यूटेशन मतलब चेंज, एक रूप से दूसरा रूप बदल रहा है, ठीक है। स्पाइक प्रोटीन में चेंजेस आने के कारण, म्यूटेशन आने के कारण कोई भी ये बता नहीं पा रहा है कि Omicron जो है वो कितना घातक साबित हो सकता है, ठीक है। अभी तक तो डॉक्टर्स और एक्सपर्ट्स ने यही बताया है कि बहुत ज़्यादा किसी में अभी दिक्कत देखने को तो मिली नहीं है, हाई फीवर या ये सब कुछ देखने को नहीं मिला है, लेकिन हाँ एक्सट्रीम टायर्डनेस रिपोर्ट की गई है, बहुत ज़्यादा वीकनेस, बहुत ज़्यादा टायर्डनेस हो रही है लोगों में, ठीक है। और ये बोला गया है कि ये Delta Varient से भी ज़्यादा कंटेजियस होगा, उससे भी ज़्यादा जल्दी ये फैलेगा, ठीक है। उसके बाद Omicron Varient में सांस संबंधी प्रॉब्लम भी देखने को नहीं मिली है। जैसे Delta Varient जब आया था, सेकेंड वेव जब इंडिया में आया था तो उसमें देखने को मिला था कि ऑक्सीजन की कमी हो रही है, सांस संबंधी बीमारियां हो रही है, ठीक है, सांस लेने में दिक्कत आ रही है। तो Omicron में ऐसा कोई सिम्टम देखा नहीं गया है। मतलब अगर Omicron आपको होता है, किसी को भी होता है, तो जल्दी से इंसान समझ नहीं पाएगा कि उसको हुआ है, क्योंकि इसमें कोई ऐसा लक्षण ही नहीं है, है ना। बस वीकनेस हो जाएगी। अब वीकनेस तो किसी भी कारण से हो सकती है, इंसान कैसे समझेगा कि उसको कोरोना वायरस हो गया है, ठीक है।
तो साउथ अफ्रीका से ये जो Omicron है ये फैलना चालू हुआ है। अभी दुनिया भर के कई सारे देशों में ये फैल गया है। इंडिया में तो दो आ ही चुके हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैंने न्यूज़ में देखा कि एक और मतलब तीसरा केस अभी इंडिया में आ गया है। इतनी सेफ्टी बरतने के बाद भी तीसरा केस आ ही गया है और बोला जा रहा है कि म्यूटेशन के कारण बहुत ज़्यादा कंटेजियस है, ये बहुत जल्दी जल्दी रेप्लिकेट होगा, बहुत जल्दी जल्दी फैलेगा, ठीक है। कई सारे देशों ने ट्रैवल बैन लगा दिया है, इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बैन कर दिए हैं, ठीक है ना। उसके बाद जगह जगह R T P C R test हो रहे हैं, लेकिन फिर भी देखो अपनी सेफ्टी अपने हाथ, मास्क लगाओ, है ना, और जितनी हो सके सेफ्टी बरतो, ठीक है। ज़्यादा बाहर मत निकलो, भीड़ भाड़ में मत जाओ। Delta Varient बहुत ज़्यादा घातक था, फिर भी उसमें ये बोला गया था कि इतने सारे म्यूटेशंस उसकी स्पाइक प्रोटीन में नहीं थे। अब इस वाले वेरिएंट में, Omicron में इतने ज़्यादा म्यूटेशन है स्पाइक प्रोटीन में, उसी स्पाइक प्रोटीन में जो कि हमारे बॉडी में घुस के इन्फेक्शन को फैलाता है, उसमें इतने ज़्यादा चेंजेस होने के कारण डॉक्टर्स बता ही नहीं पा रहे हैं कि कौन सा वैक्सीन इफ़ेक्टिव होगा। किसी ने भी कोविशील्ड लगाया है, कोवैक्सीन लगवाया है, कोई भी वैक्सीन लगवाया है, अभी तक एक्सपर्ट्स ये बता नहीं पा रहे हैं कि कौन सा वैक्सीन कितना कारगर होगा, ठीक है। देखो वैक्सीन कारगर तो है ही, इसलिए वैक्सीन तो बिल्कुल लगवाओ, लेकिन अभी इस वायरस के बारे में उतना ज़्यादा पता नहीं चल पाया है, ठीक है। इसीलिए पूरी सावधानी बरतो। देखो तीन से तीन सौ कब हो जाएंगे पता नहीं चलेगा, लॉकडाउन की स्थिति फिर से आ जाएगी और उस चीज़ को हमें ही रोकना है। जल्दी से जल्दी वैक्सीन लगवा लो, ठीक है, और सेफ रहो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। अगर स्पाइक प्रोटीन क्या है डिटेल में जानना है तो मैंने एक वीडियो स्पाइक प्रोटीन पे अलग से बनाया है, उसको देख लेना, ठीक है। तो ये था Omicron के Symptoms के बारे में जो अभी तक देखा गया है, जो एक्सपर्ट्स और डॉक्टर्स ने बताया है, ठीक है। आगे कोई भी अपडेट आएगा तो हम डिस्कस करेंगे। तो thank you.